सच है, जितने दिन तक जी गई बस उतनी ही जिंदगी है, क्योंकि मिट्टी की गुल्लकों की कोई जिंदगी नहीं होती। नमस्कार, आप देख रहे हैं Newz world India और मैं हूं आपके साथ भारती सिंह। मिट्टी नहीं बचाओगे तो अनाज कहां से लाओगे? इसी स्लोगन के साथ आज हम आपको याद दिलाते हैं World Soil Day यानी विश्व मिट्टी दिवस। यह दिन संयुक्त राष्ट्र की ओर से हर 5 दिसंबर को मनाया जाता है। इस दिवस को मनाने का मकसद किसानों को मिट्टी के प्रति जागरूक करना है। दुनिया भर में मिट्टी के कई रूप हैं, लेकिन रूप की महत्वता क्या होती है इसकी जानकारी हर इंसान को नहीं होती। उपजाऊ मिट्टी किसानों के लिए काफी उपयोगी होती है, जिससे किसान लोगों का पेट भरता है। बंजर को उपयोगी बनाने के लिए किसान को कड़ी मेहनत करनी पड़ती है, जिसमें ज्यादा खाद, कीटनाशक दवाइयों का इस्तेमाल करना पड़ता है, क्योंकि इस दौर में मिट्टी की उपजाऊ क्षमता में गिरावट देखी जा रही है। और ये गिरावट इसलिए आ रही है क्योंकि किसानों और आम लोगों को मिट्टी की सुरक्षा के लिए जागरूक करने की ज़रूरत है। इसलिए UN में ये फैसला लिया गया था। 5 दिसंबर 2014 को पूरी दुनिया में पहला World Soil Day मनाया गया। उस वक्त इसकी थीम थी caring for the planet starts from the ground. इस मौके पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किसानों से मिट्टी की नियमित परीक्षण के लिए स्वस्थ धारा खेत हरा से आह्वान किया था। दुनिया की 33% मिट्टी पहले से ही बंजर हो चुकी है, जो हमारी खेती से सिद्ध होती है। ये भी सारी दुनिया जानती है कि खाने का 95% भाग मिट्टी से ही आता है। 20 दिसंबर 2013 को संयुक्त राष्ट्र के खाद्य एवं कृषि संगठन ने 5 दिसंबर को हर साल विश्व मृदा दिवस मनाने की पेशकश की थी, जिसे संयुक्त राष्ट्र की ओर से स्वीकृति दी गई थी। संयुक्त राष्ट्र महासभा ने इसी संकल्प के साथ साल 2015 को अंतर्राष्ट्रीय मृदा साल के रूप में मनाने का फैसला लिया। फिलहाल स्पेशल डे में बस इतना ही। नमस्कार।